Good evening. दुनिया भर में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। अब तक लगभग पौने दो करोड़ लोग इसकी चपेट में आ चुके हैं, जबकि इस वायरस के कारण अब तक छः लाख अस्सी हज़ार से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। इसकी वैक्सीन बनाने को लेकर काम लगातार जारी है। इसको लेकर दुनिया भर में तेईस परियोजनाओं पर काम चल रहा है, जिसमें कुछ के ट्रायल अंतिम चरण में है। वैक्सीन को लेकर रूस से एक अच्छी खबर आ रही है। यहाँ के स्वास्थ्य मंत्री मिखाइल मुराश्को का कहना है कि सरकार अक्टूबर में नागरिकों को वैक्सीन देने की योजना बना रही है और इसके लिए बड़े पैमाने पर टीकाकरण अभियान चलाने की तैयारी हो रही है। रूस और स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि रूस की इस संभावित वैक्सीन को इस महीने नियामकों की मंजूरी मिल जाने की संभावना है। हालाँकि कई विशेषज्ञ रूस की इस वैक्सीन को लेकर चिंता भी जाहिर कर रहे हैं। उनकी चिंता इस बात को लेकर है कि लोगों को वैक्सीन की खुराक देने से पहले ज़रूरी सभी टेस्ट किए जा रहे हैं या नहीं। रूस की इस वैक्सीन का अभी दूसरा चरण चल रहा है, लेकिन वैज्ञानिकों को उम्मीद है कि ये तीसरा चरण जो है, यह चरण तीन अगस्त तक पूरा हो जाएगा और उसके बाद तीसरे चरण के ट्रायल की तैयारी होगी। और जब ये ट्रायल भी कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद तब वैक्सीन जो है उपलब्ध हो पाएगी। बात करें अमेरिका तो अमेरिका में भी वैक्सीन बनाने को ज़ोरों शोर से काम चल रहा है। मॉडर्ना कंपनी की वैक्सीन ट्रायल के अंतिम चरण है। हाल ही में तीस हज़ार लोगों पर इसका परीक्षण शुरू किया गया है और अब सिर्फ नतीजों का इंतज़ार है। अमेरिका की इस वैक्सीन के साल के आखिर तक आने की उम्मीद है। अगर ब्रिटेन की बात करें तो ब्रिटेन की वैक्सीन भी ट्रायल के अंतिम चरण में है। इसे ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के शोधकर्ताओं ने तैयार किया है और अगर सभी परीक्षण सफल रहते हैं तो ये कहा जा रहा है कि ये वैक्सीन इस साल के अंत तक बाजार में उपलब्ध हो जाएगी। बात करें भारत की तो भारत में वैक्सीन के दो प्रोजेक्ट्स पर काम चल रहा है। इसमें आईसीएमआर और भारत बायोटेक द्वारा तैयार वैक्सीन भी शामिल हैं। पिछले महीने दिल्ली एम्स, पटना एम्स और रोहतक पीजीआई समेत अन्य संस्थानों में इसका मानव परीक्षण शुरू किया गया है। अभी ये पहले चरण में ही इसका ट्रायल चल रहा है। ये कब तक बाजार में उपलब्ध होगी, इसको लेकर अभी कोई पुख्ता जानकारी नहीं है।
कंफर्म रूप से नहीं कहा जा सकता है कि भारत की वैक्सीन कब तक उपलब्ध हो पाएगी। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि वैक्सीन बन जाने के बाद भी ये हर स्टेज के ट्रायल में सफल निकले, इसका शरीर पर कोई नेगेटिव इफेक्ट ना हो और शरीर के ये जो है वैक्सीन से लड़ने में एंटीबॉडी को डेवलप करे। ये सारी चीज़ें जब इसको फाइनलाइज हो जाएंगी और उसके बाद जब डब्ल्यू एच ओ से इसको अप्रूवल मिल जाएगा, उसके बाद ही ये वैक्सीन उपलब्ध हो पाएगी। तो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी ये बनती है कि 2021 के पहली तिमाही में ये वैक्सीन संभवतः उपलब्ध हो पाएगी। तो ये थी लेटेस्ट अपडेट। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि सभी जानना चाहते हैं कि वैक्सीन कब तक उपलब्ध हो पाएगी। Okay, thank you.